आज प्रतेग देश्वासी से एक और समर्थन मांग रहां ये हैं जनता कर्फ्यू जनता कर्फ्यू यानि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू इस रभिवार याने दो दिन के बाद 22 मार्च को 22 मार्च रभिवार को सुबे 7 बजे से रात 9 बजे तक सभी देश्वास्यों को जनता कर्फ्यू का पालन करना है इस जनता कर्फ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरीक गरों से बाहर न निकले न सडक पे जाएं न महले में या सोसाइटी में इकत्रे हो अपने घरों में ही रहे हां जो आवशक सेवां से जुड़े हुए हैं उनको तो जाना ही पड़ेगा उनका बहुत बड़ा दाई तो होता है लेकिन एक नागरीक के नाते न हम जाएं और हम देखने के लिए भी न जाएं सात्यों बाइस मार्च को हमारा ये प्रयास हमारे आत्मसयम देश हित्मे करतेवे पालन के संकल्प का एक मजबूत प्रतीख होगा 22 मार्च को जनता कर्फ्यू की सफलता इसके अनुभव हमें आने वाली चुनोत्यों के लिए भी तैयार करेंगे मैं देश की सभी राज्य सरकारों से भी आगरे करूँगा कि वो जनता कर्फ्यू का पालन कराने का नित्रुत्व करें हमारे देश में कई संगठन है NCC है NSS है कई वा संगठन है civil society है खेलकुत के संगठन है कई प्रकार के संगठन है धार्मिक संगठन है सामाजिक संगठन है सब कोई सबसे मैं अनुरोद करूँगा कि अभी से लेकर रवी बार तक इस जंता कर्फ्यू का संदेश लोगों तक पहुंचाएं लोगों को जागरुक करें आप यह भी कर सकते हर दिन दस नए लोगों को फोन करके आप आप इस वैश्विक महामारी के समद्ध में नागरिक को करने वाले काम जंता कर्फ्यू की बात उनको समझाएं उनको बताएं मेरे प्यारे देश स्वासिवों यह जंता कर्फ्यू एक प्रकार से हमारे लिए भारत के लिए एक कसोटी की तरफ होगा यह कोरोना जैसी वैश्विक महामारी के ख़़ाब लड़ाई के लिए भारत किता तयार है यह देखने और परेखने का भी समय है